जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल LIKHTE PADHTE पर। तो LIKHTE PADHTE हम यहाँ तक आ गए हैं और आज हम चैप्टर फिफ्थ करेंगे geography का, class 7 NCERT का, जिसका नाम है water. चैप्टर स्टार्ट करने के पहले, कुछ भी आगे पढ़ाने के पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कुछ भी जो आपको इसमें ऐसा समझ आता है कि जो मुझे इम्प्रूव करना चाहिए, be it way of teaching, be it content, be it voice या कुछ भी जो भी आपको लगे कि इसमें मुझे कुछ चेंजेस करने हैं, तो आप प्लीज़ कमेंट के थ्रू मुझे अपडेट करें इस चीज़ में और मैं कोशिश करूँगा उसको मैं थोड़ा इम्प्रोवाइज़ करूँ। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि यूट्यूब मुझे थोड़ा सा हेल्प कर दे चैनल को और ग्रो करने में और आप तक जल्दी पहुँचने में। और दूसरी चीज़ ये बताना चाहूँगा मैं कि ये जो चैप्टर हम कर रहे हैं बेसिकली ये क्लास सेवेंथ की geography अभी हम कर रहे हैं, तो क्लास सेवेंथ दोनों के लिए इम्पॉर्टेंट है। दोनों मतलब एक तो जो class 7 में पढ़ रहे हैं अभी school के students उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट, बहुत इम्पॉर्टेंट है, और जो भी हमारे फ्रेंड्स जो भी किसी भी तरीके की गवर्नमेंट एग्जाम्स की या कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सारा geography का बेस जो है वो सिक्स सेवन्थ एट्थ नाइन्थ पे ही है। और इवन यू पी एस सी और स्टेट पी एस सीज के लिए भी geography कवर करने का सबसे बेस्ट तरीका है NCERTs. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर जिसका नाम है water. तो इस चैप्टर में बेसिकली हमको बहुत ज़्यादा डिटेल में तो नहीं दिया हुआ है, हमको सिर्फ ये बताया गया है सबसे पहले water की ये कि water कि water अपना क्या प्रोसेस फॉलो करता है। प्रोसेस एज इन कि water कहाँ से आया, कहाँ गया, किस जगह से इवेपोरेट होके कहाँ रेन जाके प्रेसिपिटेशन हो रहा है उसका, है ना। तो water जो है वो कंटिन्यू चेंजेस होते हैं ना, उसके प्रोसेस में कंटिन्यूस चेंजेस हैं, ठीक है। और ये सर्कुलेट्स होता है, कहाँ कहाँ ओशियंस में होता है, एटमॉस्फेयर में होता है, लैंड में होता है, है ना। तो इस पूरे water की साइकिल को हम क्या बोलते हैं, water साइकिल बोलते हैं, है ना। मतलब कभी कहीं किसी जगह पे समुद्र में था पानी, इवेपोरेट हुआ, फिर जाके वो पता चला बिहार के ऊपर गिरा, फिर वहाँ गिर के वहाँ के अंडरग्राउंड water में चला गया, फिर वो अंडरग्राउंड water बाहर आया, फिर नदी नाले के थ्रू पता चला बे ऑफ बंगाल में चला गया, बे ऑफ बंगाल से फिर और आगे धीरे धीरे पैसिफिक ओशन तक चला गया, तो पता चला इंडियन ओशन का पानी था और वो पहुंच गया पैसिफिक ओशन में। तो और एक चीज़ आपको बता दूं मैं कि the amount of water in our earth is always constant, है ना। ऐसा नहीं होता कभी भी कि एक भी बूंद पानी बहुत ज़्यादा मतलब ख़त्म हो रहा है, है ना। अमाउंट जो है उसकी हमेशा कांस्टेंट रहती है। हाँ, उसके फॉर्म्स ज़रूर चेंज होते रहते हैं कि कभी किसी रीजन में है, कभी किसी रीजन में है, कभी स्नो के फॉर्म में गिर रहा है, कभी आइस कैप्स में फ्रीज होके रखा हुआ है, but the amount volume of water remain constant, ठीक है। तो अब हमारे अर्थ का बेसिकली क्या सिस्टम है, देखिए जैसे ये water साइकिल है यहाँ पे दी हुई है, पानी यहाँ से इस तालाब से या नदी से एवेपोरेट हुआ, ऊपर जाके यहाँ पे कंडेंसेशन हुआ उसका, फिर इसके बाद वो उसका प्रेसिपिटेशन हो गया, ठीक है। यहाँ से वापस गिर के ये इधर खेती वेती में चला गया, मतलब जंगल में चला गया, बट अल्टीमेटली जो water है वो मतलब घूम फिर के पूरा एक साइकिल बना रहा है, ठीक है। वैसे water साइकिल के बारे में बहुत हम क्लासेस में काफ़ी पहले पढ़ चुके हैं और ये बहुत ही एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब कुछ पानी देखिए हमारे पास पानी के साथ जो जितना भी पानी हमारे पास आ, सी में है, ओशियंस में है, वो पूरा क्या है, saline water है, ठीक है। अब फ्रेंड्स आप बताइए इसकी सैलिनिटी किस चीज़ से, मतलब सैलिन इसको कौन सी चीज़ सलाइन बनाती है, तो the salts dissolved in water, ठीक है। सबसे most of the salt is sodium chloride होता है या कॉमन टेबल सॉल्ट जो हम अपने घरों पे खाते हैं, ठीक है। तो water समुद्र की सैलिनिटी का सबसे मेन रीजन क्या है, सोडियम क्लोराइड, ठीक है, N A C L। ये आपका बहुत बेसिक सा एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो कभी भी कहीं भी आ जाता है, ठीक है। अब सैलिनिटी कैसे मेजर करते हैं, ठीक है, वो मेजर करते हैं हम gram present in per thousand gram of water, ठीक है। एवरेज सैलिनिटी ओशंस की होती है थर्टी फाइव, ठीक है, thirty five P P parts per thousand. तो फ्रेंड्स एक आपको छोटा सा होमवर्क दे रहा हूं मैं कि what is parts per thousand या पार्ट्स पर मिलियन, ये क्या होता है, इसकी आप एक बार डेफिनेशन पढ़ लेंगे, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ water बॉडीज। तो we all know that three fourth of the earth surface is covered by water, three fourth earth की सरफेस water से कवर्ड है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आता हमारे मन में, जेन्युइन बच्चों के मन में बहुत आता होगा कि अगर इतना सारा पानी है, है ना, मतलब इवन लैंड से ज़्यादा water है अर्थ में, फिर भी बहुत सारी कंट्रीज water स्कैर्सिटी क्यों फेस कर रही हैं। तो हम थोड़ा सा एक बार डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं कि बेसिकली water अपना किस किस जगह पे स्टोर्ड है। तो सबसे पहले देखिए ओशंस में पूरे water का सत्तानवे पॉइंट तीन परसेंट तो ओशंस में है, ठीक है, और जो कि सलाइन है, उसको हमको यूज़ करना अभी आता नहीं है, है ना, क्योंकि हमको पीने के लिए तो फ्रेश चाहिए, है ना। तो ये हमको अभी पता नहीं चल, मतलब हमको अभी इतनी कॉस्ट एफिशिएंट ऐसे मेथड्स हमको नहीं पता कि हम saline water को प्रॉपर ट्रीट करके अपने लिए यूजेबल बना पाएँ, ठीक है। फिर आइस कैप्स में टू पॉइंट ज़ीरो परसेंट, ठीक है फ्रेंड्स, आप एक बार इमेजिन करो कि आइस कैप्स में टू परसेंट water स्टोर्ड है। इसीलिए ग्लोबल वार्मिंग इतना हमारे लिए एक चिंता का विषय है, है ना, क्योंकि अगर ये पूरा मेल्ट हो गया तो आप समझिए कितना ज़्यादा water वॉल्यूम है ये। अभी इसका हम और एक बार इसको अभी कंपेयर करेंगे तब आपको शायद इसका और बेटर इंसाइट मिले कि कितनी बड़े इंटेंसिटी में बात हो रही किसी चीज़ की। ग्राउंड water कितना है, zero point six eight percent, ठीक है। फ्रेश वाटर लेक्स जो हैं, साफ पानी की जो भी लेक्स हैं, वो zero point zero zero nine percent है, ठीक है। Inland seas and salt lakes, जो ज़मीन के बीच में जो छोटे छोटे सीज होते हैं और लेक्स होती हैं, उसमें zero point zero zero nine एटमॉस्फेयर में भी water ड्रॉपलेट्स और आ, मतलब water वेपर के फॉर्म में बहुत सारा पानी एटमॉस्फेयर में रहता है ना, वो कितना है, zero point zero zero one nine, ठीक है। और रिवर्स रिवर्स में कितना है पानी, zero point zero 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 one, जो कि फ्रेश water है, है ना। ये बाकी सारा इधर फ्रेश water है जितना भी जीरो पॉइंट के बाद है, ठीक है। अब आप फ्रेंड एक चीज़ कंपेयर करो कि रिवर्स का water कितना परसेंटेज है, zero point zero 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 one percent. जितनी भी रिवर्स हैं Earth में, गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, अमेजोन, नाइल, तो आप समझिए राइन, जितनी भी रिवर्स हैं वर्ल्ड में, वो सभी कितना कंस्टिट्यूट करते हैं, zero point zero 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 one percent only, ठीक है। तो आप ये कंपेयर एक बार इससे अब अंदाजा लगाओ कि ओशंस में कितना ज़्यादा पानी है, ninety seven point three percent. Ice caps में कितना ज़्यादा पानी है, टू पॉइंट ज़ीरो परसेंट, ठीक है। तो अब हमारे मेन मुद्दा का विषय क्या है कि भाई पानी तो सब है, ninety seven point three percent oceans में है, बट फ्रेश water कितना है, फ्रेश water अपने पास बहुत ही कम है, है ना। तो अब आप समझिए इतना कम फ्रेश water है, इसलिए हमको उसको बहुत ही केयरफुल यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि एक बार पानी समुद्र में गया वो तो सलाइन हो गया, है ना। तो अब इसके आगे हम देखते हैं, एक यहाँ पे छोटा सा फैक्ट दिया हुआ है कि जो डेड सी है इसराइल में, उसकी salinity three forty grams per litre of water है, ठीक है। आप समझो एवरेज सैलिनिटी कितनी होती है, thirty five grams per per thousand litre per thousand grams, ठीक है। और इसराइल के जो डेड सी है उसकी कितनी सैलिनिटी है, थ्री फोर्टी ग्राम्स पर लीटर। कितना ज़्यादा डेंस है कि इवन स्विमर्स ना उसके ऊपर फ्लोट कर सकते हैं। ये यहाँ पे एक एक्टिविटी दी हुई है ये अंदाज़ा लगाने के लिए कि हम water के कितने वॉल्यूम की बात कर रहे हैं, जो मैंने अभी आपको बताया कि अगर दो लीटर आपने पानी ले लिया, ठीक है, अब दो लीटर पानी का नाइन स्पून्स, उसमें से नौ चम्मच पानी आइस कैप्स का हो गया, दो स्पून ग्राउंड water हो गया, और इवन एक ड्रॉप बस रिवर water होता है, ठीक है। एक ड्रॉप पानी जो है वो रिवर्स में है। तो अब आगे हम बढ़ते हैं इस चैप्टर में और अब बात करते हैं ओशन सर्कुलेशंस की, ठीक है। ओशन सर्कुलेशन क्या होता है, ठीक है, कि, कि जो भी समुद्र का पानी है, ठीक है, वो ऐसा नहीं है कि एक जगह स्टिल है, है ना, वो कंटिन्यूस इधर उधर मूव कर रहा है, फ्लोट कर रहा है कंटिन्यू। तो उसके फ्लो में, उसके मूवमेंट के बारे में अपन थोड़ा सा पढ़ते हैं कि कैसे क्या इसमें मूव। बेसिकली समुद्र के पानी को मूव कराने के तीन तरीके हैं, ठीक है, waves करवाते हैं या tides या करेंट्स। तो अब हम एक एक के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ते हैं। सबसे पहले waves के बारे में, ठीक है। तो waves क्या होती हैं, जब भी हमने समुद्र में देखा होगा बहुत मरीन बीच में कहीं भी, मतलब कि मरीन ड्राइव, मरीना बीच, ये सब जगहों कहीं भी समुद्र के किनारे आप गोवा जाते हैं छुट्टियां मनाने, है ना, तो वहाँ पे होता क्या है, हम देखते हैं हर मतलब कंटिन्यूस waves आती हैं, है ना, छोटी छोटी waves आती हैं, शोर को हिट करती हैं, फिर वापस चली जाती हैं, तो ये बेसिकली waves हो गई। अब ये waves कैसे जनरेट होती हैं, ओरिजिनेट कैसे होती हैं? तो क्या होता है फ्रेंड्स कि आप समझिए समुद्र तो बहुत दूर तक फैला हुआ है, तो जो एयर विंड वहाँ से ब्लो करती है तो वो water के water के सरफेस के ऊपर से ब्लो कर रही है, तो वो हवा अपने साथ water को उसमें खींचती है, ठीक है, वो उसको आ, पानी को इधर उधर मूव कराती है। तो जितनी स्ट्रांग विंड होगी उतनी स्ट्रांग waves क्रिएट होंगी, जितनी हल्की माइल्ड एयर चलेगी उतनी कम waves क्रिएट होंगी। बहुत कम हवा चल रही है तो बहुत ही स्टिल सा लगेगा पानी, बट पानी waves जनरेट होने का, ओरिजिनेट होने का सबसे मेन रीज़न, मतलब ओवरऑल रीज़न क्या है? हवा, ठीक है। अब जब कभी स्टॉर्म आता है, बहुत भारी तूफान आने लगा, तो विंड्स बहुत तेज़ी से चलने लगती हैं, ठीक है, और कभी कभी तो ये बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शंस कर देती हैं। और क्या होता है, जैसे आप देखें, हमने पढ़ा पिछले चैप्टर्स में पढ़ा हुआ है कि एक हमारे पास कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होती है, एक हमारे पास ओशनिक क्रस्ट होती है, ठीक है। तो जो ओशनिक क्रस्ट है, समुद्र के अंदर जो ज़मीन है, उसके अंदर कभी अंडर water लैंडस्लाइड हो गई, या कभी वहाँ पे अर्थक्वेक आ गया, या अंदर कोई वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, ठीक है, तो इस सब चीज़ों में बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ water इधर से उधर शिफ्ट होता है, ठीक है, और बहुत बड़ी बड़ी टाइडल waves आ जाती हैं जिनको हम सुनामी बोलते हैं, ठीक है। सुनामी एक जापानीज वर्ड है जिसका मतलब है हार्बर waves. हार्बर waves क्यों नाम रखा? क्योंकि ये पूरा का पूरा हार्बर क्या, पूरा बीच और पूरा समुद्र के किनारे का पूरा एरिया खराब कर, तबाह कर देते हैं, इसलिए इनका नाम हमने हार्बर waves या सुनामी रखा हुआ है। कभी कभी मतलब एक एवरेज पंद्रह मीटर तक हाइट की waves फॉर्म हो जाती हैं। आज तक जो सबसे बड़ी सुनामी waves मेजर हुई है वो कितनी हुई है? एक सौ पचास मीटर हाइट, ठीक है। आप एक बार इमेजिन करके देखिए, सी लेवल से, समुद्र के फ्लोर से एक सौ पचास मीटर ऊंची waves आ रही हैं। उनकी स्पीड कितनी होती है? कभी कभी सात सौ किलोमीटर पर आवर तक उनकी स्पीड होती है। सात सौ किलोमीटर पर आवर मतलब समझ रहे हो आप, कॉमर्शियल जो प्लेन्स होते हैं उनकी स्पीड होती है। इतनी स्पीड से waves ट्रेवल करती है टुवर्ड्स the शोर, ठीक है। एक हमको दो हज़ार चार में सबने सुना होगा, बहुत ज़्यादा तबाही वाला सुनामी हुआ था, ठीक है। काफ़ी इंडिया के पूरे कोस्टल एरियाज़ को बहुत डिस्ट्रक्शन, बहुत डैमेज हुआ था। इवन जो हमारा इंदिरा पॉइंट है, ठीक है, जो हमारा सबसे लास्ट सदर्न मोस्ट पॉइंट है अपने आ, इंडिया का, वो तो सबमर्ज्ड ही हो गया था सुनामी के बाद से। इस बॉक्स में सुनामी का बारे में इस बॉक्स में सुनामी के बारे में दो हज़ार चार में जो सुनामी आई थी उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है, हम पढ़ लेते हैं क्या होता क्या हुआ था इसमें। तो छब्बीस दिसंबर दो हज़ार चार की बात है, ठीक है। एक अर्थक्वेक हुआ जिसका एपिसेंटर कहाँ था? सुमात्रा की बाउंड्री के पास। एपिसेंटर क्या है हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो अब उसमें हुआ क्या था, कि और वो कितनी इंटेंसिटी का था, nine point zero intensity Richter scale पे। अब आप समझिए पाँच छः इंटेंसिटी का अर्थक्वेक कितना डिस्ट्रक्शन ला देता है, ये नाइन इसका था स्केल पे, ठीक है। तो आप समझिए कितना भयानक अर्थक्वेक हुआ था। और इस अर्थक्वेक के कारण हुआ क्या था, जो इंडियन प्लेट है वो बर्मा प्लेट के नीचे सबडक्ट हो गई थी, है ना, बर्मा प्लेट के नीचे दब गई थी। तो अब क्या हुआ कि जब आ, प्लेट नीचे दबी, आप विजुलाइज अगर कर पाओ इस चीज़ को कि एक प्लेट है उसके नीचे दूसरी प्लेट आके दबी, तो उस जगह पे थोड़ा सा गैप क्रिएट हुआ, है ना, वहाँ पे उस वो जगह खाली हुई, कितनी, करीब दस से बीस मीटर डिस्प्लेस हुई थी ओशन फ्लोर, है ना। इतना जब इतना गैप क्रिएट हुआ तो उस गैप को फुलफिल करने के लिए आसपास के एरिया से तुरंत पानी वहाँ पे पहुँचा। तो जब वो पानी वहाँ पे पहुँचा उसने उस जगह को भरा, और जैसे ही पानी वहाँ भरा तो वहाँ पे एक थ्रस्ट जनरेट हुआ, ठीक है। जैसे ही थ्रस्ट जनरेट हुआ तो वो प्लेट वापस अपने ओरिजिनल उस पर आई, नॉर्मल जो उसका ओरिएंटेशन था, अपने वापस प्लेस पे आई। तो जो पानी भरा था वो वापस जाएगा, तो वो इतनी इतना प्रेशर से इतनी तेज़ी से वो पानी टुवर्ड्स सोर्स रन हुआ, ठीक है। आठ सौ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वो पानी भागा वापस सोर्स की तरफ, ठीक है। अब आप समझिए, देखिए मोस्टली सुनामी और अर्थक्वेक को प्रेडिक्ट करने का हमारे पास बहुत अच्छे कोई साधन नहीं है कि हम इसको बहुत जल्दी से प्रेडिक्ट कर पाएँ। बट एक चीज़ जो हर सुनामी में कॉमन होती है वो ये होता है कि जो सोर्स से पानी है ना वो वापस समुद्र की तरफ जाने लगता है, बहुत दूर तक समुद्र खाली हो जाता है बेसिकली। तो जब ये इंसिडेंस हुआ तो बहुत लोगों को अवेयरनेस नहीं थी। अब क्या हुआ, जैसे ही सुना कि अरे समुद्र से पानी वापस जा रहा है, पानी कम हो रहा है, तो सब कोई उस जगह से हमको कायदे से उस समय भागना चाहिए, बट सारे लोग वो ये मैजिक देखने पहुंच गए कि यार ये पानी कैसे जा रहा है, है ना। सब लोग सोर्स पे पहुंच गए, किनारे पे, बीच पे पहुंच गए कि यार ये पानी कैसे कम हो रहा है, समुद्र लेवल। अब उनको ये नहीं समझ आ रहा था कि ये अभी दो कदम पीछे लिया है, अब बहुत तेजी से वापस आएगा, है ना। तो उसके कारण क्या हुआ, बहुत से लोग और सोर्स पे आ गए थे, तो बहुत ज़्यादा कैजुअलिटीज हुई थी, ठीक है। यहाँ पे स्पीड दी हुई है सेवन हंड्रेड से nine hundred kilometre per hour की स्पीड से वो स्टार्ट हुई थी, ठीक है। अब आप समझिए शोर तक आते आते तो सत्तर किलोमीटर की उसकी स्पीड बची बस, है ना। सोचो कभी सात सौ नौ सौ की स्पीड से आए तो क्या हो, ठीक है। करीब दस हज़ार लोग इफेक्टेड हुए थे इससे और काफ़ी डिस्ट्रक्शन हुआ था तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरला, पौंडीचेरी, अंडमान निकोबार, इन सारे एरियाज़ में, ठीक है। तो ये एक यहाँ पे पिक्चर्स दिखाई गई कि सुनामी से क्या क्या डिस्ट्रक्शन डैमेज हुआ था। तो बस ये बताना चाह रहे हैं इसमें से कि सुनामी क्या फिनोमिना है, ठीक है। तो हमको शायद समझ आ गया क्या फिनोमिना है कि जब भी कभी ओशन फ्लोर में कोई भी कोई भी जियोलॉजिकल एक्टिविटी होती है ना, बीट कभी अर्थक्वेक आ गया या अंदर वॉल्केनो हुआ या किसी भी प्लेट्स का सबडक्शन हो गया या कभी बहुत ज़्यादा स्टॉर्म आ गया, है ना। स्टॉर्म फ्रेंड्स हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था कि जब भी लो प्रेशर एरिया क्रिएट होता है, आसपास के हाई प्रेशर एरिया से विंड्स उसको फुलफिल उस जगह को प्रेशर इक्विलिब्रियम में लाने के लिए बहुत तेज़ी से आती हैं। तो कभी बहुत तेज़ी से हवा ब्लो करी, उसने अपने साथ waves क्रिएट करना चालू कर दिया, है ना। वो waves क्रिएट हुई और बहुत स्पीड से सोर्स को हिट करती है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था waves का, ओशन सर्कुलेशन में waves का। अब दूसरा हम फैक्टर पढ़ते हैं tides का, ठीक है। Tides बेसिकली क्या होती है? The rhythmic rise and fall of ocean water twice in a day is called tides, ठीक है। दिन में दो बार एक रिदमिक फॉल एंड राइज होता है water लेवल का, ठीक है, आ, समुद्र के पानी का, उसको हम tides बोलते हैं। हाई टाइड कब होती है? जब water बहुत, मतलब हाई टाइड कब होता है? जब किनारों पर बहुत ज़्यादा पानी आ जाता है, ठीक है। और लो टाइड कब होती है? जब अपने लोवेस्ट लेवल पे पानी आ जाता है समुद्र के किनारे। तो फ्रेंड्स आपको ये क्लियर हुआ हाई टाइड लो टाइड क्या होता है। अब ये कैसे होते हैं? तो tides को इन्फ्लुएंस करने का सबसे मेजर फैक्टर होता है gravitational pull of sun and moon. तो अब क्या देखिए फ्रेंड्स, एक आप फिर से ये पिक्चर देख के इमेजिन करिए। सबसे पहले हम समझते हैं स्प्रिंग टाइड, नीचे वाला, ठीक है। तो क्या होता है, सपोज कभी भी जब सन, Earth और मून ये तीनों जब एक ही लाइन पे एक ही लाइन पे होते हैं, चाहे मून और सन मतलब दोनों एक तरफ हो या दोनों अलग अलग हों, तो अब इस केस में क्या होता है कि जो ग्रेविटेशनल पुल होता है किसका, सन और मून का, सन और मून जो है वो Earth के एटमॉस्फेयर पे, Earth के आसपास पे ग्रेविटेशनल उनका इन्फ्लुएंस होता है। तो जब ये तीनों एक ही लाइन में होते हैं तो इनका इन्फ्लुएंस जो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, हाईएस्ट इन्फ्लुएंस इस टाइम पे इनका होता है। तो जब ये एक ही लाइन पे हुए, इनने ग्रेविटी पुल किया, तो जो water लेवल है वो टुवर्ड्स इनकी तरफ हल्का सा पुश होता है। तो वो बेसिकली क्या होते हैं, हाई टाइड उस टाइम पे क्रिएट होती है ना, पानी काफ़ी ऊपर ऊपर तक राइज आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हाई tides होती है, इनको हम स्प्रिंग tides भी बोलते हैं, ठीक है। अब दूसरा सिनेरियो समझते हैं कि जब ऐसी सिचुएशन आती है जब Earth और सन मून ये डायगनली पोजीशन पे है ना, मतलब सन इस तरफ है और Earth उसके क्वार्टर पोजीशन पे रहता है। इस टाइम पे क्या होता है कि दोनों का पुल लगाते हैं, बट ये डायगोनल डायरेक्शन में इनका पुल लग रहा है, है ना। तो उस कारण ये जो पानी होता है ना वो पीछे की तरफ, मतलब ड्रॉनिंग होती है पानी की, तो इस टाइम पे लो टाइड आती है, ठीक है। अब ये इसका आप वर्ड वाल एक बार इसको पढ़ लीजिएगा यहाँ पे, तो आपको रिटर्न इसकी डेफिनेशन क्लियर हो जाएगी कि इसमें कैसे लिखना है। बट कॉन्सेप्ट आपको समझ आया कि जब तीनों एक ही लाइन पे हैं तो ग्रेविटेशनल पुल सबसे ज़्यादा लगता है, तो इसलिए यहाँ पे हाई टाइड हो जाता है। जब ये अलग अलग पोजीशंस पे हैं तो ग्रेविटेशनल पुल इनका कम होता है, ठीक है, तो ये लो टाइड यहाँ पे होती है।
ठीक है। अच्छा, अब हाई टाइड लो टाइड के फायदे क्या होते हैं, आप एक चीज़ समझिए। एक चीज़ हमको ये क्लियर है कि दिन में दो बार हाई टाइड लो टाइड होना है, है ना, मतलब एक बार हाई टाइड होगा, एक बार लो टाइड होगा। तो बहुत सारी जगहों पे इन waves की एनर्जी से हम इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट कर रहे हैं, है ना। मतलब कुछ ऐसे प्लांट हमने पावर प्लांट लगा दिए, अब पता है उस जगह से एक बार हाई टाइड आएगा तो पानी बहुत ज़्यादा सोर्स की तरफ रश करेगा, तो उस टाइम पे उससे हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर लेते हैं। दूसरी चीज़ क्या होती है कि फिशिंग के लिए बहुत आइडियल सिचुएशन हो जाती है। जब हाई टाइड आता है पानी शोर की तरफ आता है, तो उसके साथ साथ मछलियाँ भी सोर्स की तरफ आ जाती हैं, ठीक है। मछलियाँ सोर्स की तरफ आई तो हमको कैच करने में ज़्यादा ईजी हो जाती हैं। और बहुत सारे शिप्स और मरीन जो भी डेवलर्स ड्वेलर्स हो गए, ये लोग क्या करते हैं, ये इन tides को अपना डायरेक्ट tides के थ्रू इनको डायरेक्शन भी पता चल जाता है, है ना। जिस साइड हाई टाइड होने लगा वो समझ जाते हैं टुवर्ड्स शोर हाई टाइड रहता है। अब तीसरा जो मूवमेंट, पानी के मूवमेंट का तरीका है वो क्या है, ocean currents, ठीक है। अब फ्रेंड्स ये अपने लिए थोड़ा सा नया फिनोमेना है ना, waves और tides तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। अब ocean currents क्या होते हैं, देखिए फ्रेंड, जैसे हमारे ग्राउंड में नदियां बहती हैं, है ना, नदी कहीं से ओरिजिनेट हुई बह रही है, ऐसे ही समुद्र के अंदर भी बहुत सारे करंट्स फ्लो करते हैं, ठीक है, कॉन्स्टेंटली फ्लो करते रहते हैं, ठीक है, और अपने डेफिनेट डायरेक्शन में फ्लो करते हैं, ऐसा नहीं कहीं भी इधर उधर, वो उसी डायरेक्शन में हमेशा फ्लो करते रहते हैं, ठीक है। ये दो तरीके के होते हैं, एक होता है वार्म करंट या कोल्ड करंट, ठीक है। जो वार्म करंट होता है, अब देखिए फ्रेंड्स होता क्या है कि Earth का जो फॉर्म है, बीच में इक्वेटर है, आसपास दोनों कॉर्नर्स पे पोल्स हैं, तो इक्वेटर पे सबसे ज़्यादा हीट पड़ती है, सन की डायरेक्ट रेज पड़ती हैं, तो उस जगह का पानी जो होता है वो गर्म होता है तुरंत। तो जितने भी वार्म करंट हैं वो सब कहाँ ओरिजिनेट होते हैं, इक्वेटर से, है ना। इक्वेटर वाले एरिया से हमेशा वार्म करंट ओरिजिनेट होंगे। अब वो गर्म हो गए, अब वो किधर जाएंगे, ठंडे की तरफ जाएंगे। तो ठंडा किधर है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो इक्वेटर से ओरिजिनेट होके नॉर्थ पोल और साउथ पोल की तरफ वार्म करंट चल देते हैं। कोल्ड करंट कहाँ ओरिजिनेट होते हैं, कोल्ड करंट जो होते हैं वो पोल्स पे ओरिजिनेट होते हैं, जहाँ पे ठंडा पानी है, बहुत ठंडा पानी जहाँ पे रहता है वहाँ से कोल्ड करंट ओरिजिनेट होते हैं। अब कोल्ड करंट ठंडे होके किधर जाएंगे, गर्म की तरफ, तो वो टुवर्ड्स इक्वेटर फ्लो करेंगे। तो ये चीज, ये पिक्चर आपको क्लियर हुई दिमाग में कि हमेशा वार्म करंट कहाँ पे ओरिजिनेट होगा, इक्वेटर के पास से। अब चूंकि वो वार्म है, उसको न्यूट्रल होना है, तो वो किधर जाएगा, कोल्ड की तरफ जाएगा। कोल्ड किधर है, नॉर्थ और साउथ पोल, दोनों पोल्स में कोल्ड है। सेम चीज होता है कोल्ड की पोल से, पोल से कोल्ड करंट ओरिजिनेट होगा, वो किधर जाएगा, इक्वेटर की तरफ जाएगा, ठीक है। तो ये इनका एक डेफिनेट मूवमेंट रहता है हमेशा।
ठीक है। अब जिस जगह पे वार्म और कोल्ड करंट मीट होते हैं, जहाँ पे दोनों मिलते हैं, वो फिशिंग विशिंग के लिए बहुत आइडियल सिचुएशन मानी जाती है, ठीक है। क्योंकि और अपन कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं इसमें। जैसे ये फिगर में आप देखें, जितने भी एरो रेड कलर के हो रहे हैं वो सारे वार्म करंट हैं, ठीक है, और जितने भी एरो ब्लू कलर के हैं वो पूरे कोल्ड करंट हैं। अब आप इसमें देखिए, जो भी रेड वाले हैं वो हमेशा इक्वेटर से दूसरी तरफ जा रहे हैं ना, या तो ऊपर की तरफ जा रहे हैं या नीचे की तरफ जा रहे हैं, और जो भी कोल्ड हैं वो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं, मतलब बेसिकली पोल्स से इक्वेटर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। ये बीच में जो लाइन है इक्वेटर है, इंडियन ओशियन हो गया है ना, ये यहाँ से क्रॉस कर रही है। अब कुछ अपन नाम देख लेते हैं एक दो, जैसे आ, कोई सा भी आप गल्फ स्ट्रीम हो गई, तो गल्फ स्ट्रीम क्या है, एक वार्म करंट है, वो इक्वेटर से ये देखिए इधर इधर होते हुए नॉर्थ मतलब पूरा ऊपर की तरफ जा रहा है ना, ये रसिया के पीछे से निकल के वो वहाँ जाके अपना ठंडा होने गया है। वहीं पे लैब्राडोर करंट आप देखिए जो इधर से ओरिजिनेट हो रहा है, ये यहाँ से ओरिजिनेट होते हुए इस तरफ इक्वेटर की तरफ आ रहा है, तो ये इनका ऐसे प्रॉपर मूवमेंट हमेशा चलता रहता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ और कि जहाँ पे भी करंट्स मीट करते हैं आपस में कोल्ड और वार्म, तो उस जगह पे हमेशा ऑलमोस्ट फॉगी वेदर रहता वेदर रहता है, ठीक है। तो फॉगी वेदर हो जाता है तो क्या होता है, नेविगेशंस में काफ़ी हमको मुश्किल हो जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चैप्टर अपना ख़त्म होता है। इसमें हमने बहुत कुछ ही चीज़ें पढ़ी हैं, बहुत छोटा सा चैप्टर है, बट वो एक्सप्लेन करने में ऑलमोस्ट इतना लेंदी तो हो ही जाता है। और I hope कि आपको ये चीज़ें सब इसमें समझ आई होंगी। हमने क्या क्या पढ़ा, सबसे पहले हम पढ़ा water water साइकिल पढ़ा हमने कि हमारे प्लेनेट में, Earth में water कैसे क्या मूव होता है ना, water water साइकिल क्या होती है, पानी कैसे क्या मूवमेंट होता है पानी का, ये सब पढ़ा। फिर इसके बाद हमने डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ water बॉडीज पढ़ा, कौन सा पानी कहाँ कितना स्टोर्ड है, वो सब पढ़ने के बाद फिर हमने क्या पढ़ा, ओशन सर्कुलेशन, समुद्र का पानी कैसे सर्कुलेट होता है। एक बीच में do you know का बॉक्स है, March twenty two is celebrated at World Water Day, ठीक है, March twenty two World Water Day कहलाता है। फिर हमने पढ़ा waves के बारे में पढ़ा, tides के बारे में पढ़ा, सुनामी के बारे में पढ़ा, छब्बीस दिसंबर दो हज़ार चार को जो सुनामी हिट करी थी उसके बारे में हमने पढ़ा। फिर इसके बाद हमने ओशन करंट्स के बारे में पढ़ा। ये सारे जो भी टॉपिक्स हैं अभी ये बहुत डिटेल में हमको आगे आने वाली क्लासेस में आने वाले हैं, जैसे कि नाइन टेंथ में ओशन करंट्स और ये सब हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे कि उनसे क्या क्या इफेक्ट होता है। आपको पता है ये पूरे लैंड एरिया में इन ओशन करंट का बहुत मेजर रोल होता है। और एक मैं आपको एक क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, आपको मुझे ये बताना है कि जितने भी डेजर्ट्स हैं वो सारे हमारे मतलब किसी भी लैंड के वेस्ट साइड में ही क्यों है। जैसे हमारा थार डेजर्ट हो गया वो राजस्थान एरिया में वेस्ट में है, ठीक है। जो सहारा डेजर्ट हो गया वो अफ्रीका के वेस्ट में है, ऑस्ट्रेलिया के वेस्ट में भी डेजर्ट है। तो ये आपको मुझे बताना है, इसका कहीं ना कहीं रिलेशन बहुत ज़्यादा इन करंट से है। ये करंट ही मेनली इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि उन एरियाज़ में इतने बड़े बड़े डेजर्ट बने हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम ये चैप्टर ख़त्म करते हैं, और आपको कुछ भी डाउट क्वेरी या कुछ भी पूछना हो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में फ्री हैं। और प्लीज़ एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और शेयर करें, सो that मैं आपको ऐसे ही वीडियोस लाने के लिए मेरा मोटिवेशन बना रहे। ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद, जय हिंद।